हेलो बच्चों, आपका अपने YouTube channel R M study time में आपका स्वागत है। आज हम लोग विज्ञान का कक्षा आठ का पाठ एक विज्ञान एवं तकनीकी के क्षेत्र में नवीनतम प्रगति का questionanswer करने जा रहे हैं। अगर ये वीडियो आपको जरा भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड और दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा ताकि वो लोग भी जो है इसका questionanswer सॉल्व कर सके। सो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित प्रश्नों में सही विकल्प छांटकर अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखिए। तो यहाँ पर चार चार ऑप्शन दे रखे हैं और उसमें से सही विकल्प पे निशान लगा के उसे लिखना है। एक चीज़ और कि आप लोग जो है जब भी एक्सरसाइज वीडियो देखा करिए किसी भी चैप्टर का, तो पेन और कॉपी साथ में लेके बैठा करिए, साथ ही साथ उसे उतार लिया करिए ताकि आपका जो है उसी साथ ही साथ जो है कॉपी तैयार हो जाए, फिर उसे आपको ऑनलाइन बार बार ढूंढना नहीं पड़ेगा। तो देखिए क है, आधुनिक संचार का माध्यम है। आधुनिक संचार का माध्यम क्या है इस समय? तो कबूतर है या पत्र नहीं ना, तो इंटरनेट। तो यहाँ पर आप इंटरनेट पे टिक लगा दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक हैं। तो इस पे आप जो है डॉक्टर विक्रम साराभाई पे टिक लगा लें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना और संचार औद्योगिकी आईसीटी का आरंभ हुआ। इसका आरंभ कब हुआ? तो यहाँ पर आप लगाएंगे वर्ष 2004 में, ठीक है। वर्ष 2004 में इसका आरंभ हुआ था, सूचना और औद्योगिकी का आरंभ हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा के नवीकरण स्रोत। ऊर्जा के नवीकरण स्रोत का मतलब आप जानते हैं, ऐसा स्रोत जिसका हम पुनः जो है फिर से प्राप्त कर सके। जैसे पेट्रोल है, एक बार ख़त्म हो जाएगा फिर नहीं मिलेगा। डीजल है, एक बार ख़त्म हो जाएगा तो फिर उसका हम निर्माण नहीं कर सकते। लेकिन ऐसे स्रोत जिनका हम बार बार उपयोग कर सकते हैं उसे नवीकरण स्रोत कहते हैं। तो इसमें से कौन सा है? सौर ऊर्जा। सौर ऊर्जा का हम जो है बार बार उपयोग कर सकते हैं, तो सौर ऊर्जा पे आप टिक लगा दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पर आपको रिक्त स्थान में सही शब्द को लिखना है। जैसे क है, व्यापार का अर्थ है क्रय और विक्रय, ठीक है। तो यहाँ क्रय और विक्रय फिल कर दें फर्स्ट में। नेक्स्ट है, मेट्रो रेल, बुलेट ट्रेन और मोनो रेल परिवहन के नवीन साधन हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, स्नैपडील, फ्लिपकार्ट आदि ऑनलाइन कंपनियां हैं। आजकल तो इनसे डिमांड काफ़ी चढ़ रही है ना, स्नैपडील और फ्लिपकार्ट से लोग ऑनलाइन सामान मंगाते हैं, तो यहाँ पर ये ऑनलाइन कंपनियां हैं। नेक्स्ट है, आईसीटी योजना का आरंभ कब हुआ? अभी आपने पिछले ही ऑप्शनल वाले में देखा था 2004 में। नेक्स्ट है, थ्री जी और फोर जी मोबाइल के साधन हैं। तो यहाँ पर जो थ्री लिखा है मिसप्रिंट हो गया, इसे आप थ्री जी कर दीजिएगा।
इसे आप अपनी बुक और कॉपी में फिल कर लें। सो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित के सही जोड़े बनाइए। तो यहाँ पर जो है मिलाना है आपको, क वाले स्तंभ को ख वाले स्तंभ से मिलाना है। तो क है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, तो इसको आप किससे मिलाएंगे? संचार का साधन। ख है आईसीटी, तो आईसीटी को आप किससे मिलाएंगे? शिक्षा के स्तर में सुधार। नेक्स्ट है ग वाला आपको मिलाना है आईआरएस, आईआरएस को आप मिलाएंगे भारतीय सुदूर संवेदन उपग्रह। उसके बाद रक्षा एवं प्रतिरक्षा आप उसको मिलाएंगे बीआरडीओ से। और भूरी क्रांति किससे संबंधित है? उर्वरक के क्षेत्र में, ठीक है, उर्वरक के क्षेत्र में जो क्रांति हुई थी उसे भूरी क्रांति कहा जाता है, जिससे कृषि के क्षेत्र में सुधार किया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक शब्द में दीजिए, एक ही शब्द में देना है। तो क है, राष्ट्रीय अनुसंधान समिति का गठन कब हुआ? राष्ट्रीय अनुसंधान समिति का गठन कब हुआ? उन्नीस सौ बासठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल विकास कार्यक्रम के अंतर्गत किसका प्रक्षेपण किया गया? तो इसका उत्तर है बैलिस्टिक प्रक्षेपास्त्र, BrahMos supersonic missile, Akash missile. ठीक है, इसे आप लिख लें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसवीं सदी के सर्वाधिक सफल ऊर्जा के स्रोत क्या थे? तो इसका उत्तर है सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जल ऊर्जा। ये सभी क्या हैं? नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत हैं। ठीक है, तो बीसवीं सदी के सर्वाधिक सफल ऊर्जा के स्रोत क्या हैं? सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा और जल ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यापार एवं वाणिज्य की नवीनतम तकनीक कौन सी है? ठीक है, व्यापार और वाणिज्य आजकल क्या यूज करने लगे हैं? ई व्यवसाय और ई कॉमर्स। इसका मतलब क्या होता है? इंटरनेट व्यवसाय और इंटरनेट कॉमर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एन ई जी की शुरुआत कब हुई थी? तो इसका उत्तर है 18 मई 2006 में। ठीक है, इसकी शुरुआत 18 मई 2006 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूतापीय ऊर्जा किस प्रकार की ऊर्जा है? तो इसका उत्तर है पर्यावरणीय क्षति और ग्लोबल वार्मिंग से बचाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो का गठन कब हुआ था? इसरो का अर्थ होता है यानी फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, और इसका गठन कब हुआ था? नवंबर उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विनिर्माण से आप क्या समझते हैं? सविस्तार समझाइए।
इसका उत्तर है, कच्चे माल को मूल्यवान उत्पाद में परिवर्तित कर अधिक मात्रा में वस्तुओं के उत्पादन को विनिर्माण या वस्तु निर्माण कहते हैं। विनिर्माण से तैयार माल उपभोक्ताओं द्वारा उपयोग किया जाता है। यह किसी भी अर्थ व्यवसाय की संपन्नता का जनक होता है। राष्ट्रीय विनिर्माण नीति में राष्ट्रीय और निवेश क्षेत्रों की स्थापना, व्यापार के नियमों की युक्ति संगत और सरल बनाना, बीमार इकाइयों को बंद करने की व्यवस्था को सुगम बनाना, औद्योगिक प्रशिक्षण और कौशल उन्नयन के उपाय बढ़ाना और विनिर्माण इकाइयों और संबंधित गतिविधियों में अंधधारिता भूमि पूंजी लगाने के लिए भी प्रोत्साहन देना शामिल है। तो इस तरह से क्या होता है, विनिर्माण वह प्रक्रिया है जिसमें हम जो है कच्चे माल से नए सामान को उत्पादित करके लोगों के पास पहुंचाते हैं। इसी प्रक्रिया को विनिर्माण प्रक्रिया कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा के क्षेत्र में आईसीटी की क्या भूमिका है? तो इसका उत्तर है, शिक्षा के क्षेत्र में आईसीटी की भूमिका शैक्षिक अवसरों को विस्तृत करने, उच्च शिक्षा के क्षेत्र में उल्लेखनीय विकास एवं शिक्षा की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए आईसीटी एक प्रभावशाली साधन है। उच्च शिक्षा में बढ़ता नामांकन अनुपात तथा शिक्षा के विस्तार में प्रशिक्षित शिक्षकों की उपलब्धता में आईसीटी की भूमिका पर नेशनल मिशन ऑफ एजुकेशन बल देता है। इसके अंतर्गत स्मार्ट स्कूलों एवं ई किताबों के प्रयोग को बढ़ावा दिया जा रहा है। तो इस तरह से जो है आईसीटी जो है शिक्षा के क्षेत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ई गवर्नेंस क्या है? ई गवर्नेंस क्या है? तो इसका उत्तर है, ई गवर्नेंस सरकार की आम नागरिकों के लिए उपलब्ध सुविधाओं को इंटरनेट के माध्यम से उपलब्ध कराना ई गवर्नेंस या ई शासन कहलाता है। ठीक है, तो आजकल हम लोग बहुत सारी सुविधाएँ इंटरनेट से प्राप्त कर रहे हैं, तो इन्हीं सुविधाओं को ई गवर्नेंस कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ई गवर्नेंस की आम जीवन में क्या उपलब्धियाँ हैं? तो अभी हमने प्रीवियस क्वेश्चन में पढ़ा कि ई गवर्नेंस क्या है, अब उसकी आम जीवन में क्या उपलब्धियाँ हैं ये भी पढ़ेंगे। तो इसका उत्तर है, ई गवर्नेंस की आम जीवन में उपलब्धियाँ। नंबर एक, शासकीय सेवाएँ और सूचनाएँ ऑनलाइन उपलब्ध। नंबर दो, शासन प्रणाली को पारदर्शी, कुशल तथा जवाबदेह बनाई। और नंबर तीन, विद्यालय में दाखिला, बिल भरना, आय जाति प्रमाण पत्र बनवाना, हिंदी में सुविधा सुविधाएँ उपलब्ध हैं। ई गवर्नेंस को ही डिजिटल इंडिया चरितार्थ कर रहा है, जिसके अंतर्गत ई हॉस्पिटल की शुरुआत हुई। और नंबर पाँच है, आम आदमी को सीधे तौर पर लाभान्वित कर सहज, सुलभ और घर तक सरकारी सुविधाएँ उपलब्ध कराने का अथक प्रयास कर रहे हैं। तो ये सब चीज़ें जो गवर्नमेंट आम जनता को सुविधाएँ पहुँचाने के लिए उपलब्ध करा रही है इंटरनेट के माध्यम से, इसी को ई गवर्नेंस कहा जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यापार एवं वाणिज्य के क्षेत्र में क्या उपलब्धियाँ हैं? ठीक है, तो अब जो ई गवर्नेंस है इसका यूज यानी इंटरनेट का यूज हम लोग बाजार और वाणिज्य के क्षेत्र में कैसे कर रहे हैं, इस क्वेश्चन में यही पूछा जा रहा है। तो इसका उत्तर है नंबर एक, इंटरनेट के माध्यम से व्यापार का संचालन। नंबर दो, खरीदना और बेचना, ग्राहकों के लिए सेवाएं और व्यापार के भागीदारी के साथ सहयोग। नंबर तीन, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील, अमेजॉन आदि ई कॉमर्स कंपनियां आम जनजीवन में प्रचलित हैं। तो ये सभी क्या हैं, जो व्यवस्थाएं सुविधाएं हमारे पास है ई गवर्नेंस के कारण हैं। आज तो हम लोगों के जीवन में इंटरनेट का बहुत अधिक महत्व बढ़ गया है, क्योंकि पढ़ाई से लेकर खाना तक आप जो है इंटरनेट से मंगा सकते हैं। सो ये आपके इस चैप्टर का पूरा एक्सरसाइज वीडियो था। आई होप कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। So it's enough for the day, we will meet again in next video. Thanks for watching this video.